नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही टेस्टी डिफरेंट टाइप के लड्डू की रेसिपी लेके आई हूँ। आप सबने बेसन के लड्डू तो बहुत बार बना के खाए होंगे, लेकिन ये वाला जो लड्डू है ये बिल्कुल अलग है और इसका बेसन के लड्डू से टेस्ट भी बिल्कुल डिफरेंट है। बहुत ही डिलीशियस लगते हैं ये खाने में भी। तो रेसिपी शुरू करें उससे पहले अगर आप सभी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप सबके रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लें जिससे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए फिर रेसिपी शुरू करते हैं। लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम बेसन लेंगे। ये हमारा घर का पिसा हुआ एकदम शुद्ध बिना किसी कलर के बहुत ही बढ़िया बेसन है। तो हम दो कप भर के ये बेसन ले लेंगे। आप किसी भी कप या कटोरी से मेजरमेंट कर सकते हैं। ये मैंने दो कप बेसन ले लिया है। लड्डू बनाने के लिए आप थोड़ा सा मोटा ही बेसन लें, बिल्कुल बारीक वाला बेसन ना लें। अगर थोड़ा सा मोटा बेसन होता है तो उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है लड्डू में। और अब इसमें दो से तम, तीन चम्मच घी डाल के हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये शुद्ध देसी घी है, ये भी घर का ही बना हुआ है। लड्डू घी के ही ज़्यादा टेस्टी भी लगते हैं। घी को बेसन के साथ हमें बहुत ही अच्छे से मिक्स करना है ताकि बेसन के हर एक कण में अच्छे से घी लग जाए। इस तरह से हाथ से भी आप रब करके इसको मिक्स कर सकते हैं। और अब बेसन में देखिए दाने दाने से बन गए हैं घी डालने के बाद। इस तरह से मिक्स करने के बाद अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम बेसन को गूँथ लेंगे। बहुत टाइट हम इसे नहीं गूँथेंगे। एक साथ ज़्यादा पानी भी ना डालें, हमें मीडियम डो लगा के तैयार करना है, ना बहुत ज़्यादा टाइट ना एकदम सॉफ्ट। बिल्कुल इसी तरह का आपको भी डो लगा के तैयार कर लेना है। और घी डालने की वजह से बिल्कुल भी बेसन देखिए हाथ पे या बर्तन पे चिपक भी नहीं रहा है। अब क्योंकि हम बनाने वाले हैं besan churma ke ladoo, तो इसके लिए हम छोटी-छोटी इस तरह से लोइयाँ तोड़ेंगे और इसकी मुट्ठियाँ बांधते हुए इस तरह से देखिए बना के रख लेंगे। आप चाहें तो छोटी-छोटी मठरी सी भी बना के रख सकते हैं, जो आपको इजी तरीका लगे उसी तरीके से आप बना लें। ये थोड़ा सा यहाँ पे कैमरा पता नहीं कैसे हिल रहा है, तो प्लीज़ आप सब एडजस्ट कर लेना यहाँ पे।
सारी मुट्ठियाँ हमने बना के रख ली हैं। मुट्ठी की जगह आप थोड़ी थोड़ी डो लेके मठरी भी बना सकते हैं छोटी छोटी पूरियाँ टाइप। और ये हमने घी चढ़ा लिया है कढ़ाई में, घी हमारा गर्म हो गया। अब हम सारी जो हमने ये मुट्ठियाँ बना के रखी हैं बेसन की, इनको फ्राई कर लेंगे। इस तरह से जो लड्डू बनने वाले हैं ना, यकीन मानिए इतने ज़बरदस्त बनते हैं। मुँह में डालते ही ये लड्डू घुल जाते हैं, एकदम डिफरेंट इनका टेस्ट आता है। जितने मुठियाँ एक बार में घी में आ जाएँ, उतनी डाल के आप फ्राई कर सकते हैं। बेसन भूनने में जितना टाइम लगता है, उससे कहीं कम टाइम इस तरह से लगता है। आपको लग रहा होगा कि ये बहुत ज़्यादा लंबा प्रोसेस है, लेकिन आप बना के देखना, बहुत कम टाइम लगता है इनको बनने में। बस आपको ध्यान रखना है कि ये जो मुठियाँ आपने बनाई हैं, इनको फ्राई अच्छे से कर लें। ये अंदर तक सिक जानी चाहिए, कच्ची ना रहे बिल्कुल भी। गैस का फ्लेम आप लो टू मीडियम पे रखिए और इनको बिल्कुल अच्छा सुनहरा सा कलर आने तक फ्राई कर लीजिए। देखिए कलर चेंज होने लग गया है इसका। अभी थोड़ा सा हमें और डार्क कलर करना है। चारों तरफ़ से बिल्कुल एक जैसा कलर आने तक ये आपको सेक लेनी है। और ये एक बार का हमारा बैच फ्राई हो गया है। बहुत ही अच्छा देखिए इस पर कलर आ गया है। अब हम इनको एक थाली में निकाल लेंगे। और बिल्कुल इसी तरीके से बची हुई मुठिया भी हमें अपनी जो हमने बना के रखी है, उनको भी फ्राई कर लेना है। और देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है ये, एकदम अंदर तक सिक भी गई हैं। आप आप इसे किसी भी इस तरह से जो अदरक कूटने वाला है उसकी सहायता से या फिर बेलन से या हाथ से भी तोड़ सकते हैं। ये थोड़े से गर्म है इसलिए हम इसकी हेल्प ले रहे हैं। जब ये ठंडी हो जाएँगी तो हाथ से भी आप आराम से तोड़ सकते हैं क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट बनी है ये। कलर भी देखिए कितना बढ़िया आ गया है। हम इसे तोड़ रहे हैं क्योंकि हमें इसका अब पाउडर बनाना है।
एकदम सॉफ्ट, बहुत ही बढ़िया ये मुठियाँ हमारी बनी हुई हैं। दूसरा बैच भी हमारा देखिए फ्राई होने लग गया है, इसका भी कलर चेंज हो गया। गैस का फ्लेम आप हाई पे बिल्कुल ना रखें, नहीं तो होगा ये कि ये बाहर से तो आपको बहुत ही डार्क कलर दिखाई देने लग जाएगा और अंदर से बेसन कच्चा रह जाएगा और फिर भी वो लड्डू खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। जब तक हमारी मुठियाँ ठंडी हो रही हैं तब तक हम ये चीनी पीस के ले लेते हैं। अगर आपके पास खांड है तो आप वो भी ले सकते हैं। दो कप बेसन के लिए हमने ये एक कप चीनी ली है। चीनी को पीसने के बाद एक बार हम छान लेंगे ताकि इसमें अगर कोई चंक्स भी रह गए होंगे मोटे तो वो भी निकल जाएँ। मीठा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हैं। और ये हमारी जो मुट्ठियाँ हमने सेक के रखी थी, ये भी अच्छे से ठंडी हो गई और इसको हमने दरदरा देखिए पीस लिया है। एकदम बारीक पाउडर आपका ना बनाएँ, वैसे इसके दाने दाने से बन जाते हैं और लड्डू का टेक्सचर इतना ज़बरदस्त आता है ना, बहुत ही बढ़िया। इसे भी हम छान लेंगे ताकि अगर कोई इसमें चंक्स रह गया होगा आटे का तो वो भी निकल जाए, उसे हम दोबारा पीस सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हमें सारा पीस के छान लेना है। बेसन भुनने से कम टाइम में ये लड्डू बन के तैयार हो जाते हैं और एकदम हाथ से जब आप फील करेंगे ना, इसमें एक दाना दाना सा आपको फील होगा। बिल्कुल वही टेक्सचर हमें चाहिए इनके लिए। सारा हमने पीस के पाउडर बना लिया है, देखिए। कलर मैं आपको दिखा देती हूँ कितना डिफरेंस आ गया है। देखिए, ये जो बेसन हमारा कच्चा है, ये इस कलर का है और ये हमारा भुना हुआ बेसन है। तो है ना बिल्कुल आसान। चूरमा तो हमारा बन गया है। अब क्योंकि हमें इसके लड्डू बनाने हैं तो चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। चीनी हमने पहले ही पीस के रख ली थी और ये हमने थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दिया है। बहुत अच्छा टेस्ट आता है इसका। अगर आपको पसंद है तो आप ज़रूर डाल लें। और ये हमारी पिसी हुई चीनी। अगर आपके पास खांड है तो आप वो डाल सकते हैं, नहीं तो कोई टेंशन की बात नहीं है, आप चीनी को पीस लें मिक्सी में और उसको भी मिक्स कर सकते हैं। अब इस चूरमा को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे। ड्राई फ्रूट में हमने लिए हैं थोड़े से खरबूजा के बीज, काजू और पिस्ता। आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। ये सभी ड्राई फ्रूट भी हमने हल्के से फ्राई कर लिए हैं, घी में थोड़ा सा भून लिया है। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा लड्डुओं में।
ये कटे हुए पिस्ता भी डाल दिए हैं, क्योंकि इसके साथ, लड्डू के साथ इसका कलर बहुत अच्छा जाता है। और जो हमने अभी अपनी मुट्ठियाँ ये बेसन की बना के फ्राई की थी, वो ही घी अब हम लड्डू बनाने में यूज़ करेंगे। अगर आप इसका लड्डू नहीं बनाना चाहते तो ये पाउडर को आप इसी तरह से मीठा मिला के रख सकते हैं। जब भी आपका दिल करे आप घी गरम करके इसमें डाल के खा लें। बहुत ही टेस्टी लगने वाला है ये। एक बार ये रेसिपी ट्राई करना बनता है, आप प्लीज़ ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करना। और अब हम घी डाल के इसके लड्डू बनाएँगे। घी आप इसमें एक साथ बहुत ज़्यादा बिल्कुल मिक्स ना करें, थोड़ा थोड़ा घी डाल के आप चेक करें। जैसे इसके लड्डू बनने शुरू हो जाएं आप घी डालना बंद कर दें। अगर आपने एक साथ बहुत सारा घी डाल दिया तो फिर लड्डू बिल्कुल नहीं बन पाएंगे। घी को अच्छे से हमें बेसन के इस मिक्सचर के साथ मिक्स कर लेना है। आप इस तरह से मुट्ठी से बांध के देख लें, अगर आपकी मुट्ठी बंध रही है तो मतलब इसमें घी बिल्कुल परफेक्ट है, नहीं तो आप इसमें थोड़ा घी और मिला सकते हैं। घी बेसन की जितनी क्वांटिटी होती है लगभग उतना ही लग जाता है। मतलब आपने अगर 500 ग्राम बेसन लिया है तो घी भी लगभग इसके बराबर ही लग जाता है। और लड्डू बनने के लिए हमारा मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। तो आइए अब लड्डू बांध लेते हैं। लड्डू का साइज़ छोटा बड़ा कैसे भी रख सकते हैं। हम इस चूरमा के लड्डू बना के रख रहे हैं। आप इसको बिना लड्डू बनाए भी, अगर आप कम घी मिलाना पसंद करते हैं तो आप इसको थोड़ा घी मिला के ऐसे ही रख लें और कटोरी से आप ऐसे ही चम्मच से खा सकते हैं। इस तरह से छोटे-छोटे हम लड्डू बनाएंगे। आपको अगर बड़ा साइज़ पसंद है तो आप बड़े भी बना सकते हैं। देखिए कितने अच्छे गोल गोल लड्डू बन रहे हैं। बिल्कुल इसी तरीके से हमें सारे लड्डू बना लेने हैं। अगर आपको लगे कि आपके लड्डू नहीं बन पा रहे हैं तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप उसमें एक दो चम्मच घी और ऐड कर सकते हैं।
बिल्कुल इसी तरीके से हमें ये लड्डू बना के रख लेने हैं। ये लड्डू आप महीने, दो महीने तक भी आराम से खा सकते हैं। वैसे तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक बचती नहीं हैं, क्योंकि बनती इतनी टेस्टी हैं कि फटाफट से ख़त्म हो जाती हैं। और ये देखिए मेरा बेटा लग गया है मेरी हेल्प करने। बच्चों को बड़ा शौक़ होता है ये सभी कुछ करने का। और ये देखिए इसके लड्डू ये बना रहा है। आप भी अपने घर में बच्चों की हेल्प ले सकते हैं। इससे बच्चों के लिए तो एक अच्छी खासी क्रिएटिविटी हो जाती है और बच्चों को भी अच्छा लगता है। सारे लड्डू हमने बना के तैयार कर लिए हैं। बहुत ही बढ़िया हमारे लड्डू बने हुए हैं, एकदम गोल गोल। ये देखिए कितना बढ़िया इनका कलर आया है, कितना अच्छा इसका टेक्सचर है। मैं आपको एक लड्डू अभी तोड़ के दिखा देती हूँ। आप इन लड्डुओं को डब्बे में भर के स्टोर कर सकते हैं। जब भी आपका कुछ मीठा खाने का मन करे, एक लड्डू निकालिए और खा लीजिए। एकदम सस्ते में बहुत ही बढ़िया, एकदम शुद्ध मिठाई है ये। इसमें किसी तरह की कोई मिलावट नहीं होती है, ना आपको मावा की ज़रूरत है, ना चाशनी की ज़रूरत है। देखिए अभी एक लड्डू हम तोड़ के देख लेते हैं। बहुत ही बढ़िया, एकदम ज़बरदस्त वाले हमारे लड्डू बन के तैयार हुए हैं। मेल्ट एंड माउथ हमारे लड्डू बने हैं। जैसे आप इसे मुंह में रखेंगे ये घुल जाने वाले हैं। जो आप रेगुलर बेसन के लड्डू बनाते हैं उससे इनका टेस्ट हंड्रेड गुना ज़्यादा बढ़िया है। आप ज़रूर ट्राई करना ये वाली रेसिपी, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही। बहुत जल्द मैं मिलूँगी आप सबसे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करके ज़रूर जाएं।